घर वाले हो या मैमान किसी को यकीन ही नहीं होगा कि 5-6 मिनट में आपने इतनी स्वादिश टोड़ लाजवा धाबा इस्टाइल पनीर की एकदम एजी और आसान रेसेपी हेलो दोस्तों आप सबी का मेरे चांग पर एक पर फिर से बहुत स्वागत है सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरी और अब हम इसे में लेंगे 3-4 चमच दही दही हमेंने ताजी दही का यूद किया है ये दही खटी नहीं है और अब हम क्या करेंगे दही ड components से अच्छे से दही को mix करके इसका सारब का सारा लमस खड़ा कर लेंगे और अगर आपके पास खटी वाली दही है तो सीम तरीके से तीन से चार चमच खटी वाली दही ले और इसमें हाफ टी स्पुन चीने डालके इसे अच्छे से मिक्स कर ले आप टेसन ना ले क्योंकि तही आपकी बिल्कुल भी मिठी नहीं लगेगी और इसका खटास को चीनी बैलंस कर लेगा और अब हम क्या करेंगे इसमें एक चमच थनिया पौडर डालेंगे हाफ टी स्पुन से थोड़ा सजादा हम इसमें हल्दी पौडर डालेंगे और अब हम इसमें तीखे के लिए एक चौथाई चमच लाल मिर्च पौडर डालेंगे तीखा आप अपने हिसाब से कम्या जादा भी कर सकते हैं और आप इसमें हरी मिर्च का भी उसकर सकते हैं और अब हम इसमें काली मिर्च का पौडर डालेंगे यहां मैंने चुट chỉ बर काली मिर्श का पॉडर यूज की हूँ और हाफ तीस्पुन कास्मेरी लाल मिर्श पॉडर आइड करेंगे कास्मेरी लाल मिर्श पॉडर से बहुत भड़ीा इस recipe में color आती है तप इसे जरूर आइड करें और अब हम इसमें एक टीसपून बेसन अड़ करेंगे अगर आपके पास भुना हुआ बेसन है तो आप उसका यूज करें लेकिन यहां मैं कच्छे बेसन का यूज करी हूँ और अब हम क्या करेंगे इन सभी इंग्रेडियन को अच्छे से दही में मिक्स कर लेंगे और अब हम क्या करेंगे इसे एक से देड मिनट के लिए इस तरीके से mix करके हम साइड में रखेंगे GAS on करेंगे और अब हमें एक पैन लेंगे हाई फिल्म पर हमें पैन को अच्छे से गरम होने के लिए रख दिया है और अब हम इसमें दो चमश सरसो का तेल डालेंगे सरसो का तेल डालकर इसे भी पैन में अच्छे से गरम होने देंगे और अब हम गैस का फ्लेम मेडियम कर देंगे और इसमें हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे जीरे डालकर इसे तेल में अच्छी से क्रैक होने देंगे जिससे जीरे का flavor oil में अच्छी से आ जाएगी और अब हम इसमें एक तेज पत्ता डालेंगे गस का flame इस टेंब पे आप medium ही रखे जिससे हमारे कोई भी ingredient चलेंगे नहीं और अब हम इसमें प्याज डालेंगे यहां मैंने एक मेडेम साइज के प्याज को इस तरीके से लंबे टुकडों में काट ली हूँ और अब हम क्या करेंगे गैस का फ्लेम इस इस स्टीज पे एक मिनिट के लिए हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम continue पैन में इस तरीके से प्याज को अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे जिससे प्याज का कच्छापन खतम हो जाएगा और प्याज हमारे जल्दी कैरमल भी हो जाएगे और अब हम क्या करेंगे इसमें half teaspoon नमक डालेंगे नमक डालने से प्याज आपके जल्दी soft होते हैं और नमक की वज़ा से ये बहुत ही अच्छे से कैरमल होके पग भी जाते हैं और अब हम क्या करेंगे इसे अच्छे से continue चलाते हुए भून लेंगे और इस टाइम पर गैस का flame यहां मैंने medium रखा है जिससे हमारे ingredient जलेंगे नहीं और वो अच्छे से पकेंगे दोस्तों आप सभी से एक प्यारी से request है कि अगर आपको मेरी recipe और वीडियो अच्छी और helpful लग रही है तो मेरी वीडियो को like करें चनल को subscribe करें और अधिक से अधिक share करें और आप इस recipe को अगर वरत में बना रहे हैं तो इसमें से प्याज लैसून जो भी आप नहीं खाते आप उसे skip कर सकते हैं और बाकी सारे ingredient आप same ही रखें इससे आप इस recipe को वरत में भी easily बना के खा सकते हैं और अब हम क्या करेंगे प्याज हमारे अच्छे से भून गए हैं तो हमारे मसाले भी अच्छे से फूल गए हैं दही में तो हम इस time पे क्या करेंगे मसाले को पैन में डालेंगे और गैस का flame इस time पे medium रखेंगे medium flame पे हम इसे 20 से 25 सेकंड के लिए अच्छे से pan में mix कर लेंगे और अब हम गैस का flame 10 से 15 से के लिए high कर लेंगे और high flame पे अब हम इसे अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे जिससे हमारे मसाला तो instant भूनेंगे ही और दही हमारी बिल्कुल भी फटेगे नहीं और आप इस तरीके से इसे continue चलाते रहें जिससे ये pan में लगेंगे भी नहीं और इसका flavor बहुत ही बढ़िया आनी वाली है और आप इसे जैसे जैसे भूनेंगे इसकी खुश्बू पूरे आपकी किचन में आएगी और हम इसे इसी तरीके से 2-3 मिनट के लिए medium flame पे ही भून लेंगे क्योंकि सारा जो flavor है इस मसाले में ही है और इस तरीके से अगर आप भूनेंगे तो मसाले आपके जलींगे भी नहीं और आपकी जो recipe है बहुत ही बढ़ी और flavorful बनेगी तो जब भी आपके घर में अचानक से महमान आ जाए तो आप बिना किसी tension के सिर्फ 5 मिनट में इस तरह से भी कूँ बना सकते हैं आपके guest हो या मैमान आपकी तारिफ करने से खुद को रूख नहीं पाएंगे और अब हम क्या करेंगे इसमें आधी कटूरी पानी डालेंगे पानी डालकर gas का flame high कर लेंगे जिससे पानी हमारे काफी अच्छे से मसाले में मिल जाएगी और आप देख सकते मसाले हमारे काफी अच्छे से भुन गए है यहां मैंने पानी डालकर gas का flame high कर लिया है और high flame पे हम इसमें एक boil आने देंगे और अब हम इसमें कटे हुए पनीर डालेंगे यहां मैंने 200 gram पनीर का यूज की हूँ पनीर को यहां मैंने already cube में cut कर लिती तो पनीर डाल करके हम इसे अच्छे से gravy में mix कर लेंगे और अब आप देख सकते हैं हमारे gravy में डालते ही पनीर काफी अच्छे से colorful हो गया है तो हम क्या करेंगे इसे और एक मिनट के लिए gravy के साथ पनीर को पकने देंगे और इस टेंपे gas का flame medium ही रखेंगे जिससे पनीर के अंदर तक gravy का flavor आएगी और अब हम इसमें एक टीस्पून कसूरी मेथी डालेंगे कसूरी मेथी के जगा आप धनिया की पत्ति कभी यूज़ कर सकते हैं और आधा टीस्पून गरम मसाला डालेंगे और इसे फिर से हम अच्छे से पनीर में mix कर लेंगे और इसे एक से डेड़ मिनट के लिए और गरम मसाले के साथ हम पकने देंगे और अगर आपको पनीर कच्चे नहीं पसंदे तो आप इसे फ्राइ करके भी इस तरीके से एड़ कर सकते हैं गरम मसाले का भी फ्लेवर गरेवी में और पनीर में बहुती अच्छा आएगा और अब हम इसमें एक से दो चमच घर का बना फ्रेश क्रीम डालेंगे यह डालना अपसल है अगर आपके पास हो तो डाले नहीं तो आप इसे स्कीप भी कर सकते हैं और क्रीम डालने के बाद अब आप देख सकते हैं पनीर हमारा एक दम रेश्टरेंट इस्टाइल दिख रहा है तो आप इस तरीके से बिना किसी जंजट और टेंशन के जब भी आपके महमान आया जब भी आपके कुछ अच्छा और टेश्टी काने का बनो ता आप इस तरीके से पनीर बनाए मेरी गैरंटी है कि घर वाले हो या फिर आप खुद यकीन नहीं करेंगे कि आपने इसे सिर्फ पांच मिनट में बनाया है और अब हम इसमें एक इस तरीके से हरी मिर्च काटके डालेंगे जिससे यह और भी जादा टेश्टी लगेगी और अब हम गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और इसे हम इने धक करके पांच मिनट के ठंडा होने के लिए रखा था और ये लिजए हमारे लाजवाब धावा स्टाइल पनीर बनके सिर्फ पांच मिन सभी कि